जोहार साथियों, आज हम लोग झारखंड के परिप्रेक्ष्य में भारत छोड़ो आंदोलन को देखने वाले हैं, ठीक है। अभी तक पूरा HISTORY को हम लोग एक एक टॉपिक को देख चुके हैं वैसे, ठीक है। और जो मैं भी जिसके लिए पहला वीडियो है वो लोग सारे टॉपिक्स को देख सकते हैं। वैसे करीब करीब सभी टॉपिक्स का आपको वीडियो इस चैनल पे मिल जाएगा वैसे, ठीक है। और चलिए टॉपिक को देखते हैं। और टॉपिक में एक बदलाव है वैसे, ठीक है, कि पहले देख रहे थे कि झारखंड के सभी जिलों में करीब छः जिले थे उस समय के में, ठीक है, मतलब जिस समय का हम लोग बात कर रहे हैं, मतलब 1942 के आसपास, ठीक है, 1942, ठीक है। तो इस समय आपका करीब छः जिला के आसपास थे, ठीक है, और मिली छः जिला ही कर लीजिए वैसे, आसपास क्या होता है वैसे, ठीक है। तो उस समय तक अभी तक जो देखे थे कि आपका असहयोग आंदोलन या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन, दोनों में करीब पाँच ही जिले में ज़्यादातर कार्रवाई हो रहा था और मानभूम में बहुत कम कार्रवाई हो रहा था, मतलब जो अंग्रेजों का विरोध टाइप का चीज़, इसमें पहला बार देखेंगे कि मानभूम में भी विरोध होगा वैसे, ठीक है। मतलब हुआ भी होगा तो मे बी वो लिखा नहीं गया या कुछ भी हो, कह नहीं सकते हैं वैसे, लेकिन बुक में कहीं मिला नहीं तो मानभूम के बारे में पहले अभी किससे पहले किसी आंदोलन में बताया नहीं वैसे, मतलब जो गांधीवादी आंदोलन है उसमें वैसे, ठीक है। तो गांधीवादी आंदोलन में पहला बार आपको दिखेगा कि मानभूम के लोग भारत छोड़ो आंदोलन में भाग ले रहे हैं वैसे, ठीक है। तो ये बदलाव था बेसिकली, ठीक है। अब उसके बाद इस टॉपिक को शुरू से देखते हैं वैसे। तो शुरुआत बेसिकली इसका ऐसे होता है कि 1942 आते आते हिटलर आपका काफ़ी हद तक द्वितीय विश्व युद्ध को जीत रहा था, ठीक है, और अंग्रेज लोग ये लोग थोड़ा बहुत करके हार रहा था धीरे, कुछ कुछ लक्षण आ रहा था वैसे, हार नहीं गया था, बस कुछ कुछ लक्षण दिख रहा था, वो जीत रहा था। और वो सोवियत संघ पर भी वो हमला कर चुका था, मतलब सोवियत संघ अपने आप में बड़ा ताकत था, अब उसके ऊपर आप हमला कर रहे हैं तो दिखा रहा है कि हिटलर का कितना कॉन्फिडेंस है कि वो इस लड़ाई को जीत सकता है, ठीक है। तो जब ये हालत हो जाता है तो वहाँ पे आपका अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है, फिर आपका ऑस्ट्रेलिया का प्रेसिडेंट है, फिर आपका चाइना का प्रेसिडेंट है, ठीक है, ये लोग कहता है कि अंग्रेज को, मतलब इंग्लैंड का जो प्रधानमंत्री है वो लोग को कहता है कि आप लोग भारत के साथ कुछ संधि टाइप का कुछ कीजिए और वो लोग का जो जनता है उसे सहयोग को हासिल कीजिए, ठीक है। वहाँ से सहयोग हासिल होगा तो बहुत सारा आदमी वहाँ से मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और फिर इंग्लैंड को भी लगता है कि जब हार उड़ जाएं उससे बेहतर है कि चलो कुछ सहयोग का कोशिश करते हैं। और उस कोशिश करने के लिए वो क्रिप्स मिशन को 1942 में भारत भेजता है, ठीक है। क्रिप्स सिंगल मेंबर कमेटी था वैसे ये, ठीक है। तो ये सिंगल मेंबर पैनल ही आपका आता है यहाँ पे और भारतीय लीडर्स के साथ यहाँ पे बात करता है, लेकिन समझौता कुछ नहीं हो पाता है, ठीक है। और समझौता नहीं हो पाता है, कांग्रेस यहाँ से इनकार कर देता है। और जब कांग्रेस इनकार कर देता है, ये लोग सीधे बोल रहा था, मतलब कांग्रेस के बेसिक डिमांड ये था कि हम लोग का एक प्रॉपर एक डेट दिया जाए कि हाँ इसके बाद हम लोग स्वतंत्र हैं, या फिर एक बस बताया जाएगा तब तो क्योंकि जब कुछ कंफर्म नहीं कर रहे हैं तो फिर हम लोग कैसे आपको सपोर्ट कर देंगे कि हमको आज़ादी मिल रहा है। अब ये लोग वो डेट नहीं दे रहा था ओपनली और ये लोग भी बोला कि चलो जो होगा सपोर्ट नहीं देंगे। जब नहीं देंगे तो वो भी बोला चलो ये अंतिम कोशिश, क्रिप्स मिस बोला ये अंतिम कोशिश था, अब हम लोग को जो करना है तो मतलब आप लोग करते रहिए, हम और कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे होता है कि अब कांग्रेस को, कांग्रेस थोड़ा असमंजस में अब भी था वैसे, लेकिन गांधी जी को लगता है कि नहीं ये सही मोमेंट है, यानी सही समय है एक आंदोलन को छेड़ने का, ठीक है। और गांधी जी बम्बई में एक मीटिंग बुलाते हैं, वहाँ पे भारत छोड़ो का नारा देते हैं, ठीक है। और वहीं से बेसिकली आपका स्टार्ट होता है ये मूवमेंट। और जब ये मूवमेंट स्टार्ट होता है तो जितना इंपॉर्टेंट लीडर था सबको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और जब सब इंपॉर्टेंट लीडर गिरफ्तार कर लिया जाता है तो जनता स्वतः स्फूर्त के तरीके से देखते हैं कि पूरे इंडिया में आंदोलन होना शुरू हो जाता है। और पूरे आंदोलन इंडिया में जब आंदोलन हो रहा था तो उसी समय आपका झारखंड के करीब करीब हर ज़िले में आपका आंदोलन होता है, ठीक है। तो पूरे भारत में कहाँ कहाँ क्या आंदोलन हुआ, कौन लीड किया वगैरह से हमारा कम से कम झारखंड पेपर में संबंध नहीं है, ठीक है। इंडियन हिस्ट्री में संबंध होगा वैसे, जब पढ़ेंगे तब देखेंगे वैसे कि झारखंड पेपर में संबंध नहीं है, ठीक है। तो यहाँ सिर्फ हम लोग वो देखेंगे कि झारखंड का जो छः जिला उस समय था उसमें कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ था और किसने किसने नेतृत्व दिया था, ठीक है। इसके लिए हमारा इतना ही संबंध है, ठीक है। और ये टॉपिक थोड़ा आगे भी बढ़ेगा क्योंकि ये हिस्ट्री पोर्शन जो है आपका जो झारखंड हिस्ट्री का, तो उसका ये लास्ट क्लास होगा, तो ठीक है। तो आज हम लोग जो भारत छोड़ो आंदोलन के बाद हम लोग जो स्वतंत्रता जो मिलेगा हम लोग को 1947 में या उन्नीस सौ सैंतालीस में, वहाँ तक भी पहुँचेंगे, ठीक है। और ये टॉपिक ख़त्म हो गई है, मतलब ये हिस्ट्री वाला पोर्शन ख़त्म हो जाएगा आज, ठीक है। तो चलिए इसको देखते हैं एक करके। तो सबसे पहले आपका रांची जिला है, तो रांची जिला में आपका तीन स्कूल में आपका आंदोलन छिड़ा था, मतलब स्टूडेंट लोग किया था, ठीक है। तो तीन स्कूल कौन कौन सा है वो देखते हैं। तो पहला तो है आपका रांची का जिला स्कूल, ठीक है। तो रांची का जिला स्कूल में कुछ छात्र विद्रोह किया था, तो कुछ लोग को वहाँ गिरफ्तार कर लिया गया था, ठीक है। और दूसरा है कि आपका नर्मदा हाई स्कूल है, ठीक है। और तीसरा है कि आपका एक बालकृष्ण सी है, इधर बालकृष्ण स्कूल है, तो बालकृष्ण स्कूल में भी कुछ कुछ हुआ था। तो ये तीन स्कूल में आपका होता है, मतलब जो स्कूल लेवल का जो छात्र है या स्कूल स्कूली स्तर का जो छात्र है वो भी इस आंदोलन में पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। तो रांची जिला स्कूल का कुछ छात्र लोग आपका गिरफ्तार हो जाता है। नर्मदा हाई स्कूल, ये नर्मदा से याद रहना चाहिए, नर्मदा नदी से नर्मदा हाई स्कूल, ये लोहरदगा में है, ठीक है। तो यहाँ का स्कूल का छात्र लोग अपना स्कूल में राष्ट्रीय झंडा फहरा देता है, ठीक है। तो एक जगह एक स्कूल का स्टूडेंट लोग गिरफ्तार हो गया, एक स्कूल का छात्र लोग अपना स्कूल में राष्ट्रीय झंडा फहरा दिया, ठीक है। और उसी तरह एक रांची का एक बाल कृष्ण स्कूल है, बाल कृष्ण यानी छोटा वाला कृष्ण, ठीक है, यानी बाल रूप का लीजिए, तो वहाँ पे आपका स्कूल का रजिस्टर कोई लोग जला देता है, ठीक है। तो स्कूली स्तर पे आपका तीन काम हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद कुछ हिंसात्मक कार्य भी होता है इसमें, ठीक है। जैसे कि कुछ जगह आपका टेलीफोन का तार और टेलीग्राफ का लाइन आपको काट दिया जाता है। कहाँ? तो टाटी सिल्वे और नामकुम के बीच में, रांची में ये दोनों जगह है, ठीक है। टाटी सिल्वे और नामकुम, कुम या कुम चलिए जो है, इसके बीच में आपको ये टेलीफोन का तार और टेलीग्राफ का तार काट दिया जाता है। इसके अलावा ये जो टाना भगत लोग है, टाना भगत का दल बिसुनपुर थाना को जला देता है। आपका बिसुनपुर थाना आपका ये गुमला में पड़ता है, ठीक है। और बिसुनपुर से ही आपका जो क्या कहते हैं जतरा भगत संबंधित है वो भी थे वैसे, ठीक है। और बिसुनपुर का चिंगरी नवाटोली याद होगा कि जतरा भगत में समझाया था वैसे, ठीक है। तो वही ये बिसुनपुर थाना है, तो बिसुनपुर थाना को ये लोग जला दिया था टाना भगत लोग, ठीक है। टाना भगत का दो काम मिलेगा, एक और काम आगे भी मिलेगा जो कि ये लोग पलामू में करेंगे। ये आपको रांची में दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि गुमला पहले रांची जिला में ही था वैसे, और ये बिसुनपुर आपको गुमला में था वैसे, ठीक है। चलिए, तो ये दो काम हो गया। और एक और होता है कि रेल का पटरी को भी उखाड़ दिया जाता है, तो वो कहाँ? तो ये इटकी और ये टांगर बसली के बीच में, ये भी रांची में ही है, इटकी और टांगर बसली, ठीक है। तो को तीन स्कूल हो गया, रांची जिला स्कूल, नर्मदा हाई स्कूल और बालकृष्ण स्कूल, तीन स्कूल हो गया। और तीन जगह हिंसात्मक कार्रवाई होता है, एक टाटी सिल्वी और नामकुम के बीच में टेलीफोन और टेलीग्राफ का लाइन काट दिया जाता है। टाना भगत लोग बिशुनपुर थाना में कुछ जला दिया जाता है। ये एक टाना भगतों का है, एक हिंसात्मक कार्रवाई देख सकते हैं। ज़्यादातर ये लोग हिंसात्मक रहा था, लेकिन यहाँ पे आपको हिंसात्मक दिख रहा है कि हाँ ये लोग जलाने, आग जलाओ वगैरह टाइप का भी काम कर देता है वैसे, ठीक है। और तीसरा है कि रेल का पटरी उखाड़ दिया गया, कहाँ? तो इटकी और टांगर बसली के बीच में, ठीक है। इसके अलावा आपका रांची का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर था आपका पीसी मित्र, ठीक है। और पीसी मित्र को आपको गिरफ्तार कर लिया जाता है इस आंदोलन के दौरान, ठीक है। और पीसी मित्र ही वो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंसान है वैसे, क्योंकि यही वो नेता हैं जो जयपाल सिंह मुंडा को 1946 के चुनाव में हराएंगे ये, ठीक है। खूंटी क्षेत्र से जब चुनाव होता है तो क्षेत्र से ये जीत पीसी मित्र जीतते हैं और जयपाल सिंह मुंडा इनके समक्ष हारते हैं वैसे, ठीक है। चलिए, और इसके बाद ये लोग हैं जो यहाँ का प्रमुख नेता था रांची का, ठीक है। तो इसमें आप शिव नारायण मोदी को ये कर सकते हैं, ये कोषाध्यक्ष थे बेसिकली आपका कांग्रेस के, ठीक है। ये देखिए जिला कांग्रेस कमेटी का कोषाध्यक्ष थे और ये भी गिरफ्तार हुए थे वैसे, शिव नारायण मोदी, शिव से याद रहेगा, शिव भी है, नारायण भी है, मोदी है, ठीक है। और ये तो बेसिकली आप कुछ कुछ लोग और लीडर और था वैसे, तो ये था आपका रांची में। अब देखते हैं कि हजारीबाग के क्षेत्र में क्या हुआ था। तो हजारीबाग के क्षेत्र में आपको सबसे इम्पोर्ट मतलब सबसे इम्पोर्टेंट क्या कहिएगा कि आपका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लीडर थी महिला, और वो थी आपका सरस्वती देवी, और ये आपको एक जुलूस निकालती है और शाम को इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। गिरफ्तार करने के बाद मोस्ट प्रोबेबली जेल में नहीं डाला जाता है इनको वैसे, शायद क्योंकि जेल में डालने का मतलब या इनको सज़ा मिला वैसा कुछ वर्णन नहीं मिलता है वैसे। लेकिन इस लेडी को ऐसे कर लीजिए मतलब इनको कि ये असहयोग आंदोलन में भी जेल गई थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी जेल गई थी और भारत छोड़ो आंदोलन में भी गिरफ्तार तो हो ही गई। अब जेल का सज़ा मिला या नहीं मिला इसका वर्णन नहीं मिलता है वैसे, ठीक है, लेकिन गिरफ्तार जरूर हुई है वैसे ही, ठीक है। तो ये आपका सरस्वती देवी तीनों आंदोलन में करीब जेल तक का इनका ये हो रहा है वैसे, ठीक है। चलिए, और उसके बाद एक चीज़ और होता है कि जो कोडरमा में आपका माइका का खान था या अभ्रक का खान था, वहाँ का जो मजदूर लोग है, ठीक है, ये लोग भी झुमरी तिलैया में आपका जुलूस निकालता है। ये झुमरी तिलैया कहाँ है? तो ये भी आपका कोडरमा में ही है। कहाँ गया? पहले कोडरमा का नाम नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। ये कोडरमा में ही आपका झुम, कोडरमा के झुमरी तिलैया में ये लोग भी जुलूस निकालता है, ठीक है। मतलब जो थोड़ा खान टाइप का जगह है, तो खानों का मजदूर भी अब राजनीतिक गतिविधि में भाग लेना शुरू कर दिए। एक दिख रहा है वैसे यहाँ, ठीक है। चलिए, और ये अभ्रक खान का मजदूर लोग था वैसे। उसके अलावा कोडरमा में कुछ पुलिसकर्मी भी आंदोलनकारियों से मिल गया था, मतलब पुलिसकर्मी भी अब साथ देने लगा था आंदोलनकारियों का। सोचिए, अब अंग्रेजी सरकार से या उनका जो क्रियाकलाप था उसे अब पुलिस भी परेशान हो रहा है। पुलिस सिर्फ यही नहीं, अगर सिंहभूम में भी पुलिस मिलेगा कि पुलिस जनता का साथ देगा, यानी आंदोलन का साथ देगा। सोचिए, ठीक है। पुलिस जनरली बना किस लिए है कि सरकार के आज जो जो भी सोच होगा, नियम कानून जो है उसको लागू करेगा। यहाँ देखिए पुलिस सरकार के विरुद्ध खड़ा हो जा रहा है जब सरकार गलत करने का कोशिश कर रहा है तो, ठीक है। सोचिए किस हद तक अंग्रेज लोग गलत कर रहा था उस ये पे, ठीक है। तो यहाँ पे कि पुलिसकर्मी भी आंदोलन कोरिया का कार्यों का साथ दे रहा है। दो जगह याद रखिएगा, सिंहभूम में और एक हजारीबाग में, दोनों जगह पुलिस लोग जनता का साथ दिया था वैसे, ठीक है। इसके अलावा आपका जयप्रकाश जयप्रकाश नारायण आपका अपना पांच साथी लोग के साथ जेल से भाग गया था, हजारीबाग जेल से, ठीक है। हजारीबाग जेल में इन जयप्रकाश नारायण को रखा गया था, ठीक है। और ये उन नौ नवंबर 1942 को अगर जेल से आपका जो जेल का जो बाउंड्री वॉल होता है उसको फांद के वो भाग गए थे और ये पांच साथी मदद किए थे और ये पांचों उनके साथ में भागे थे वैसे ये पांचों, ठीक है। उसमें से सब इंपॉर्टेंट नहीं है, एक को याद रख सकते हैं, ये शालिग्राम सिंह, ठीक है। ये शालिग्राम सिंह आपका हजारीबाग जिला कांग्रेस कमेटी का सचिव थे ये, हजारीबाग जिला कांग्रेस कमेटी का ये सचिव थे, ये शालिग्राम सिंह। और हजारी हजारीबाग में देखिएगा जो भी आंदोलन चला था उनमें इनका बहुत ही अच्छा भागीदारी था शालिग्राम सिंह का वैसे, ठीक है। तो शालिग्राम सिंह और जयप्रकाश नारायण वो लोग भागते हैं वैसे वहाँ से जेल से। कब हुआ था? तो ये भी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही ये हुआ था, ठीक है। तो हजारीबाग में क्या क्या मिल रहा है? सरस्वती देवी गिरफ्तार होती है पहला। दूसरा जो माइका माइन है या जो अभ्रक का जो खान है वहाँ का मजदूर लोग आपका हड़ताल कर देता है, ठीक है, जुलूस निकालता है, ठीक है। और तीसरा है कि पुलिस, कुछ पुलिसकर्मी लोग आंदोलनकारियों का साथ दे देता है, बाकी जयप्रकाश नारायण भाग जाते हैं अपना शालिग्राम सिंह के साथ और दो चार साथी और था, ठीक है। और चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है तो नाम सबका नहीं बता रहे हैं, वैसे यहाँ लिखा हुआ है नाम सब वैसे, ठीक है। और बाकी इसके साथ एक चीज़ और होता है वैसे हजारीबाग में कि जब जेल से भाग गया, हजारीबाग जेल से, तो अब अंग्रेज़ों को डर लगता है कि कहीं दूसरा कैदी भी नहीं भाग जाए, क्योंकि जेल में कमजोरी है या जेल का व्यवस्था में कमजोरी है वो तो पता चल गया, ठीक है। तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट कैदी था, जैसे कि आपका रामनारायण सिंह था और आपका कृष्ण वल्लभ सहाय थे, दोनों हजारीबाग का इंपॉर्टेंट लीडर थे। तो वो लोग दोनों को शिफ्ट कर दिया जाता है कहाँ, तो आपका भागलपुर जेल भेज दिया गया, क्योंकि वहाँ सुरक्षित रहेगा और वहाँ से भाग नहीं पाएगा। तो कौन दो लीडर, झारखंड का दो लीडर को शिफ्ट किया गया, एक है कृष्ण वल्लभ सहाय और दूसरा है राम नारायण सिंह, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये यहाँ लिखा हुआ है रामनारायण सिंह कृष्ण वल्लभ सहाय को हजारीबाग जेल से भागलपुर जेल भेज दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है सुखलाल सिंह, तो इसको छोड़ सकते हैं वैसे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि आपका सिंहभूम में क्या हुआ था। तो सिंहभूम में बेसिकली आपका हुआ ये था कि आपका कुछ मजदूर लोग, देखिए सिंहभूम क्या है बेसिकली टाटा का जगह, टाटा के नाम से जाना जाता है वैसे, ठीक है। अब जहाँ टाटा कंपनी बड़ा सा कंपनी है, कंपनी है तो मजदूर है, अब मजदूर है तो विरोध भी कर रहा है, तो यहाँ पे मजदूर लोग किया विरोध, ठीक है। यहाँ मजदूर भी कर रहा है, वहाँ का दुकानदार भी कर रहा है, वहाँ का आम जनता भी कर रहा है। आम जनता, दुकानदार, मजदूर, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे पुलिसकर्मी भी जनता का साथ दे दिया था, ठीक है। इसके अलावा जो वहाँ पे जो सफाई कर्मी था वो लोग भी विरोध करता है। इसके अलावा कुछ उड़ीसा से मजदूर आए थे, कुछ मद्रास से मजदूर आए थे, सब विरोध करते हैं। मतलब मद्रासी मजदूर, उड़ीसा मजदूर, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी, फिर आपका क्या कहते हैं कि मतलब कुछ पुलिसकर्मी, सभी ने, ठीक है। उसके बाद टाटा कंपनी में काम करें वो लोग कुछ मजदूर, फिर आपका कुछ दुकानदार, कुछ आम जनता, इतना सारा लोग सिंहभूम में विद्रोह कर रहा था, मतलब विरोध किया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अंग्रेजों का, ठीक है। और इसी जे पे जब इतना सारा विरोध कर रहा है तो सिंहभूम में ही आपका अंग्रेज लोग इस आंदोलन को दबाने के लिए मशीन गन का प्रयोग करता है। सोचिए, अपने जनता का आंदोलन को दबाने के लिए आप मशीन गन का उपयोग कर रहे हैं, ठीक है, जो कि गलत है, वैसे नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब आपका सिंहभूम में हुआ था, ठीक है, वैसे हम दिखा दे रहे हैं।
टाटा नगर में मिल मजदूर लोग किया, दुकानदार लोग किया, आम नागरिक लोग किया, सब यहाँ हड़ताल करता है, ठीक है। दूसरा रामानंद तिवारी के नेतृत्व में पुलिस का विद्रोह, पुलिस लोग विद्रोह कर दिया। कौन? रामानंद तिवारी के नेतृत्व में, ठीक है। तैंतीस पुलिस कर्मी को फिर जेल भेज दिया जाता है, हजारीबाग जेल। उसके बाद है रामचंद्र पालीवाल या पालीवाला या नैयर के नेतृत्व में सफ़ाई कर्मी लोग भी विद्रोह कर देता है। नाम सब छोड़ दीजिएगा, नाम सब खास इंपॉर्टेंट नहीं पड़ेगा वैसे। इसके लिए समझने के हिसाब से है वैसे, बहुत पीटी के हिसाब से ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, ठीक है। अब उसके बाद आता है कि सितंबर 1942 को घाटशिला के मद्रासी और उड़िया मजदूरों ने भी जुलूस निकाला, ठीक है। देखिए तो मजदूर हो गया, दुकानदार हो गया, आम नागरिक हो गया, पुलिस हो गया, सफ़ाई कर्मी हो गया, मद्रासी और उड़ीसा मजदूर, सब लोग आपका सिंहभूम में विद्रोह किया था, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि पलामू में क्या हुआ था, ठीक है। तो पलामू में देखते हैं कि जो जपला सीमेंट फैक्ट्री था, ठीक है, जपला सीमेंट फैक्ट्री का मिथिलेश कुमार सिंह या जपला मजदूर संघ का आपका सचिव था, ये पकड़ा गया, ठीक है। मतलब ये भी सरकार के विरोध कुछ ना कुछ तो कर ही रहे थे वैसे, ठीक है। उसके अलावा देखिए कि गढ़वा हाई स्कूल है, तो गढ़वा हाई स्कूल से दो चीज़ किया गया, एक ब्रिटिश सम्राट और एक रंका नरेश, दोनों का चित्र को उतार दिया गया है यहाँ से, ठीक है। तो ये लोग के प्रति आक्रोश था, क्योंकि अब सामने में जो दिख रहा है, एक तो ब्रिटिश सरकार तो टॉप में है ही, और सामने में जो सपोर्ट मान कर रहा है तो आपका रंका नरेश कर रहा है, तो दोनों का जो चित्र था स्कूल में लगा हुआ था, तो दोनों को स्टूडेंट लोग आपका हटा देता है, ठीक है। कहाँ से? तो गढ़वा हाई स्कूल से हटाता है ये, ठीक है। उसके अलावा गढ़वा में, गढ़वा से गढ़वा रोड के बीच सड़क को काट दिया गया था वैसे, ठीक है। उसके अलावा रंका स्कूल का छात्र लोग भी आपका विरोध किया था। रंका भी आपका गढ़वा में ही पड़ेगा, थोड़ा सा नीचे टाइप में, गढ़वा का जिला का तो नीचे साइड में पड़ता है आपका रंका, ठीक है। तो रंका स्कूल और यह गढ़वा स्कूल, दोनों स्कूल का साथ में देखिए आपका विरोध हो रहा है, रंका गढ़वा, ठीक है। इसके अलावा एक और है वैसे कि असहयोग आंदोलन देखिए या सविनय अवज्ञा आंदोलन देखिए या भारत छोड़ो आंदोलन देखिए, तीनों में मिलेगा कि कोई ना कोई खरवार नेता था जो कि इसमें विद्रोह किया था, मतलब विरोध में साथ दिया था, ठीक है। और सविनय अवज्ञा आंदोलन और असहयोग आंदोलन में किसने किसने किया था वो मैंने वो उस क्लास वीडियो में मैंने बताया हुआ है, तो अगर उसके बारे में जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख सकते हैं वैसे, ठीक है। अभी बस एक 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 लिंक डेवलप हो रहा है तो वो बस वो बता रहे हैं, ठीक है। जैसे टाना भगत ने भी असहयोग आंदोलन में भाग लिया, सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी भाग लिया, भारत छोड़ो में भी भाग लिया। तो इन तीनों बड़े बड़े आंदोलनों में कोई न कोई खरवार नेता था और टाना भगतों ने कुछ ना कुछ किया जरूर था ये तीनों में वैसे, ठीक है। चलिए तो ये आपको अगर इस तरह का कंपेरेटिव अगर मेंस में भी अगर यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा इंप्रेशन ही बनेगा वैसे, लगेगा कि हाँ चलो कुछ अच्छा ऑब्जर्व किया है सामने वाला जो लिख रहा है वैसे, ठीक है। तो देखिए, तो यहाँ पे क्या आपको जो जेठन सिंह खरवार था, ये रंका से गिरफ्तार होते हैं, मतलब ये भी नेतृत्व दे रहे थे जेठन सिंह खरवार, ठीक है। और यहाँ टाना भगत लोग, ठीक है, चंदवा थाना, ये चंद्रवा लिख दिया गया, चंदवा द सिर्फ हो गई है, ठीक है, चंदवा थाना में कांग्रेसी झंडा फहरा दिया था, ठीक है। आपका पलामू में आपका चंदवा पड़ता है वैसे, ठीक है। चतरा में आपका मोस्ट आपका टंडवा पड़ेगा और आपका पलामू में चंदवा पड़ता है। नाम जो मिलता जुलता है तो थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है, इसलिए बता रहे हैं। चतरा में आपका टंडवा पड़ता है और आपका पलामू में आपका चंदवा पड़ता है। तो ये जो पलामू वाला है चंदवा, तो चंदवा थाना में कांग्रेसी झंडा को फहरा दिया था कौन? तो टाना भगत। टाना भगत का आपको दो काम मिलता है भारत छोड़ो आंदोलन में, एक जगह अगर बिशुनपुर के थाना में लोग आग लगा देता है, दूसरा थाना में ही करेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ सिर्फ झंडा फहराएगा। चंदवा थाना में झंडा, बिशुनपुर थाना में आग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद आता है आपका मानभूम। तो मानभूम में जो क्या कि ये धनबाद के किले, धनबाद और पुरुलिया के इलाका कह लीजिए उस समय के हिसाब से मानभूम, ठीक है। तो वहाँ पे होता है कि धनबाद और गोमो, धनबाद और गोमो स्टेशन के बीच में जो रेल का पटरी था उसको उखाड़ने लगता है आदमी लोग वैसे, ठीक है। और पूरे धनबाद के इलाका में काफ़ी अव्यवस्था था, तो उस कारण से आपको कतरास, झरिया और धनबाद में आपका कर्फ्यू लगाया जाता है। कतरास, झरिया, धनबाद, ठीक है, तीन जगह कर्फ्यू लगाया गया और गोमो से लेकर धनबाद के बीच में आपका रेलवे लाइन को उखाड़ने का कोशिश किया गया था वैसे, ठीक है। आंदोलन धनबाद और गोमो के बीच रेल लाइन को जगह जगह पटरी को उखाड़ रहा था और कतरास, झरिया, धनबाद में कर्फ्यू लगाया था। उसके बाद संथाल परगना में देखते हैं कि आपका विनोदानंद झा आपका एक सभा करते हैं वैसे, ठीक है। यहाँ पे दो लीडर आपको दिखेंगे, एक आपको धन विनोदानंद विनोदानंद झा और दूसरा दिखेंगे आपको प्रफुल्ल चंद्र पटनायक, ठीक है। तो प्रफुल्ल चंद्र पटनायक काफ़ी इंपॉर्टेंट लीडर थे और ये बेसिकली पहाड़िया जनजाति को जगह, पहाड़िया और संथाल का ये बेसिकली, तो और मेनली इनका काम जो था वो पहाड़िया पे खास करके था वैसे, ठीक है। तो पहाड़िया जनजाति को जगाने का काम करते हैं और उनके आंदोलन को नेतृत्व देते हैं। कैसे देंगे आगे थोड़ा सा देखेंगे वैसे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ये दो काम, एक दो काम होता है वैसे, ठीक है। एक होता है कि जो गोड्डा का जो कचहरी था, गोड्डा का कचहरी में आपका कांग्रेस का झंडा लगा देता है, ठीक है। और एक और जगह आपका दुमका, तो दुमका का जो उपायुक्त का कार्यालय है वहाँ पे झंडा फहरा देता है ये लोग, ठीक है, तो दो जगह झंडा फहराया गया, गोड्डा का कचहरी में झंडा, ठीक है, गोड्डा का कचहरी है, दुमका का उपायुक्त कार्यालय है, वहां पे झंडा। ठीक है, चलिए गोड्डा कचहरी में कांग्रेसी झंडा हो गया। ठीक है, उसके बाद है कि कल भी कुछ कुछ है वैसे, जैसे मधुपुर है, देवघर में मधुपुर पड़ता है, जसीडीह भी वहीं पड़ता है, देवघर तो चलिए है ही वहाँ। ठीक है, तो मधुपुर जसीडीह देवघर में सरकारी भवन में नुकसान पहुंचाया गया यहाँ। ठीक है, और देवघर के देवघर अनुमंडल के अंतर्गत ये एक सरवन नाम का जगह था। ठीक है, तो वहाँ पे आंदोलनकारी लोग एक समानांतर सरकार का स्थापना कर लेता है। झारखंड के हिसाब से देखा जाती है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है वैसे, ठीक है, कि देवघर अनुमंडल के एक जगह था सरवन, या फिर आप श्रवण कुमार से याद कर सकते हैं, श्रवण या सरवन, ठीक है, उसका एक देसी रूप का लीजिए श्रवण, सरवन, ठीक है, तो सरवन में आपका एक समानांतर सरकार का स्थापना कर लिया, मतलब अंग्रेज भी सरकार, अंग्रेज का भी सत्ता चल रहा है, तो यहाँ सरवन में जो आंदोलनकारी है वो लोग भी अपना सत्ता चला रहा था वैसे, ठीक है, यही आपका समानांतर सरकार होता है। ठीक है, तो ये देवघर अनुमंडल का सरवन में आंदोलनकारी लोग समानांतर सरकार का स्थापना कर लेता है। उसके अलावा देखते हैं दुमका का उपायुक्त कार्यालय में कांग्रेसी झंडा को फहराया दिया गया था और भारत शासन अधिनियम के तहत हिम्मत सिंह, हिम्मत सिंह और, और है यहाँ कॉमा होगा, हिम्मत सिंह और मोतीलाल केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया। ये वहाँ के संथाल परगना जिला का ये के अध्यक्ष भी थे वैसे, ठीक है। हिम्मत सिंह को छोड़ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। मोतीलाल केजरीवाल को याद रख सकते हैं क्योंकि ये अध्यक्ष थे, बाकी इनकी इन्हीं की बीवी थी आपका महादेवी केजरीवाल, जो कि आपका व्यक्तिगत सत्याग्रह जो होता है वहाँ पे अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश की थी, ठीक है। तो ये मोतीलाल केजरीवाल आदि को गिरफ्तार कर लिया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ जाता है प्रफुल्ल चंद्र पटनायक, ठीक है। तो ये पहाड़ी आदिवासियों को नेतृत्व किया था, ठीक है। और ये एक जगह था आपका, ठीक है, ये आपका जो जहाँ पे क्या कहते हैं, गोड्डा, दुमका और पाकुड़ तीनों एक जगह सामने में है, ठीक है। तीनों जिला जहाँ का जहाँ मिलन बिंदु था वो था आपका डांगपाड़ा, ठीक है। तो डांगपाड़ा में अपना मुख्यालय बनाए थे और वहां से पहाड़िया जनजाति को नेतृत्व दे रहे थे। किसका मिलन स्थल? गोड्डा, दुमका, पाकुड़ का मिलन स्थल क्या है? डांगपाड़ा, डांग डंडा, ठीक है। तो डांगपाड़ा, तो वहां पे आपका एक मुख्यालय बनाते हैं और वहां से नेतृत्व दे रहे थे, ठीक है। चलिए, और इसी में वैसे एक और आदमी था वैसे बादलमल पहाड़िया, ठीक है। तो बादलमल पहाड़िया नाम का एक स्टूडेंट था, एक, एक माँ बाप का इकलौता बेटा था वैसे, वो भी इस आंदोलन में शामिल हुआ था, लेकिन पुलिस लोग इतना मारता है कि वो मर जाता है, ठीक है। तो बादलमल पहाड़िया का एक नाम आता है लीडर के रूप में, तो वो हो गया वैसे, ठीक है। चलिए, अब उसके बाद एक ये संथाल लोग और पहाड़िया जनजाति, ठीक है, आपका आलूवेरा में, आलूवेरा एक जगह है उस संथाल परगना में, और डाक बंगला और वन विभाग का भवनों में आग लगा देता है, जला डालता है, देखिए, ठीक है। संथाल पहाड़ी है, संथाल और पहाड़िया लोग क्या करता है, आलूवेरा में, ठीक है, आलूवेरा को याद ना रहे तो एलोवेरा भी कर सकते हैं, एलोवेरा से आपको आराम से याद रह जाएगा आपका एलोवेरा, आलू, ये एलोवेरा, ठीक है, एलोवेरा से एलोवेरा कर दीजिए, एलोवेरा तो आराम से याद रह जाएगा वैसे, ठीक है। तो एलोवेरा में क्या करता है, डाक बंगला और वन विभाग का भवनों में ये लोग जला डालता है, ठीक है। और ये सब काम करवाने के चक्कर में पटनायक को या प्रफुल्ल चंद्र पटनायक को 16 वर्ष का सजा दे दिया जाता है, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है कि जो संथाल परगना क्षेत्र में या झारखंड के क्षेत्र में ही कह लीजिए, के संदर्भ में ही कह लीजिए, 1943 को वाचस्पति त्रिपाठी का गिरफ्तारी भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ी अंतिम घटना थी, ठीक है। वाचस्पति त्रिपाठी, ठीक है, इसका जो गिरफ्तारी होता है वो यहाँ का अंतिम घटना था वैसे, ठीक है। तो इसको ऐसे भी देख सकते हैं, वाचस्पति त्रिपाठी में भी नाम रखने में, में भी मतलब याद रखने में दिक्कत हो तो बता देते हैं। इसको इंग्लिश में करेंगे तो क्या होगा, वॉच अस पति, ठीक है, मतलब हमें देखो पति, ठीक है। मतलब अंग्रेजों का विरुद्ध जितना आंदोलन करना था कर चुके, ठीक है, भारत छोड़ो का नारा भी लगा चुके, आंदोलन भाग भी ले चुके, आंदोलन का दबाव भी दिया गया। अब पति लोग जितना है सब अब परिवार पे ध्यान दीजिए, यानी अस क्या है, मान लो आप महिलाएं अगर कह रही कि चलो हम परिवार वाले हैं, हमको ध्यान दीजिए, ठीक है, आंदोलन खत्म तो हम पे ध्यान दीजिए, मतलब ये लास्ट चीज़ है, ठीक है। तो लास्ट चीज़ क्या है, वाच वाचस्पति त्रिपाठी, वॉच अस त्रिपाठी, यानी ये पति है, वाचस्पति है, वाच अस्पति, वाच अस्पति, ठीक है, हमारा देखभाल करो अब, ठीक है, मतलब ऐसे ही याद करने के लिए बता रहे हैं वैसे, ठीक है। तो ये आपको याद रह सकता है वैसे कि पति से संबंधित कुछ था जो भारत छोड़ो आंदोलन में लास्ट वाला चीज़ था, गिरफ्तारी हुआ था, ठीक है। तो उसी हिसाब से याद रखिएगा तो आराम से याद रह जाएगा और कम से कम एग्जाम में कन्फ्यूजन नहीं होगा कि कौन था या कैसा त्रिपाठी था। तो पति टाइप का कोई चीज़ था जिसको बोला था अब तुम इधर देखभाल टाइप का करो, ठीक है। चलिए, तो इतना ही था आपका जो धनबाद का जितना जिला था, छः जिला, छः जिला में कहाँ कहाँ क्या क्या काम हुआ था, ठीक है। इसके अलावा आते हैं कि उन्नीस सौ, ये तो जब भारत छोड़ो आंदोलन को वापस ले लिया जाएगा उसके बाद आपको 1945 में होता है कि आपका मानभूम का जो इलाका है वहाँ पे आपका एक झंडा सत्य, मतलब क्या कहते हैं, ये राष्ट्रीय सप्ताह मनाया जा रहा था, ठीक है। राष्ट्रीय सप्ताह पहले कहाँ देखे थे, तो रांची में देखे थे कि रांची में राष्ट्रीय सप्ताह मनाया गया था। बाकी सिंहभूम और रांची दोनों जगह जवाहर सप्ताह मनाया गया था, ठीक है। तो रांची सप्ताह रांची में एक हुआ था, अब रांची और राष्ट्रीय सप्ताह फिर कहाँ हो रहा है, तो मानभूम में। तो मानभूम में राष्ट्रीय सप्ताह मनाया जा रहा था, इसके इसके तहत बेसिकली झंडा फहराया जा रहा था, अपना झंडा, और उसी में अतुल चंद्र घोष को गिरफ्तार कर लिया जाता है। अतुल चंद्र घोष जब इसको गिरफ्तार कर लिया जाता है तो आदमी लोग आंदोलन और बढ़ा देता है और इसी को झंडा सत्याग्रह कहा गया, ठीक है, मानभूम झंडा सत्याग्रह। तो ये आपको 1945 में होता है। उसके बाद 46 में भारतीय राजनीति के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो बहुत कुछ होता है, लेकिन झारखंड के परिप्रेक्ष्य में बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है वो सब। जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो बता रहे हैं, बाकी मेंशन कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा क्या क्या इंपॉर्टेंट है। पहला तो एक तो होता है कि उन्नीस सौ छियालीस में कुछ चुनाव होता है, ठीक है, केंद्र के लिए भी होता है, राज्य के लिए भी चुनाव होता है वहाँ पे, पहला। और दूसरा होता है कैबिनेट मिशन आता है, कैबिनेट मिशन पास होता है, फिर आपका संविधान सभा बनता है, फिर आपको क्या कहते हैं एक अंतरिम सरकार का गठन होता है, फिर उससे पहले ही आपका फिर आपका डायरेक्ट एक्शन डे आपका ये जिन्ना आपको का नारा, मतलब जिन्ना डायरेक्ट एक्शन डे का नारा दिया था, ठीक है, अपने से कार्रवाई करके पाकिस्तान बनाने का कोशिश शुरू हो गया वहाँ से, ठीक है। तो इतना सारा चीज़ होता है 1946 में, ठीक है। लेकिन हम लोग का संबंध जब एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो 1946 में जो आपका केंद्र और राज्य में चुनाव हो रहा है वो, और संविधान सभा का गठन बेसिकली, ठीक है। तो उस समय का जो चुनाव होता है उसमें बेसिकली होता है कि झारखंड से आपका सिर्फ तीन आदिवासी जीत पाता है, तीन आदिवासी जीता, उसमें जयपाल सिंह चुनाव हार गए थे वैसे, और पीसी मित्रा चुनाव जीते थे उनके ये सम, ये सामने। उसके अलावा होता है कि बिहार में आपका दूसरा कांग्रेसी मंत्रिमंडल का गठन होता है और श्री कृष्ण सिंह दोबारा बिहार के प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री बन जाते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ हुआ, मतलब वहाँ कांग्रेस का मतलब सरकार बन गया वहाँ पे। अब कुछ बुक में आपको मिलेगा कि बिहार मतलब झारखंड से किसी को मंत्री नहीं बनाया गया, लेकिन कुछ और बुक में देखिएगा तो आपको दो नाम मिलता है, ठीक है। एक है आपका कृष्ण वल्लभ सहाय जो हजारीबाग के लीडर थे, और दूसरा है आपका विनोदानंद झा जो कि आपका संथाल परगना के लीडर थे। ये दोनों लीडर को आपका जो श्री कृष्ण सिंह का मंत्रालय था उससे मंत्री बनाया गया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वैसे, याद पक्का रखिएगा, ठीक है। तो झारखंड का दो नेता को मतलब मंत्री बनाया गया था, एक कृष्ण वल्लभ सहाय और दूसरा विनोदानंद झा को। कब? 1946 का जो यानी 1946 का जो मंत्रालय बनता है बिहार में, उसमें, ठीक है। और उसी वाला उसी मंत्रालय से आपका जो रांची कॉलेज है आपका रांची में, उसका भी आपका स्थापना मतलब मतलब क्या कहते हैं कि बनना, उसी के तहत बना, मतलब उन्नीस उसी मंत्रालय के निर्णय से रांची कॉलेज बना था आपका रांची में, ठीक है। और उसके अलावा एक चीज़ और होता है कि संविधान सभा तो यहाँ तो बन चुका था, और संविधान सभा जब बन गया था तो यहाँ पे एक झारखंड से एक मेंबर चुना के गया था और वो मेंबर थे आपका जयपाल सिंह मुंडा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पर ये पूछता भी है कि झारखंड से कौन सा मेंबर था जो संविधान सभा का मेंबर बना था, तो वो थे आपके जयपाल सिंह मुंडा, जो संविधान सभा में गए भी थे और अपना बात भी रखे थे। और आपका अंबेडकर जी के साथ इनका एक डिबेट भी हुआ था जो कि काफ़ी चर्चित हुआ था उस समय वैसे, ठीक है, क्योंकि ये आदिवासियों के हित के बात को रख रहे थे, मतलब अपने मुद्दे को वहाँ रख रहे थे, तो उनसे थोड़ा सा बात हुआ था, ठीक है। चलिए, और इसके अलावा फिर होता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में होता है कि जो लॉर्ड वेवेल थे, लॉर्ड वेवेल वाला भी एक हिस्सा है वैसे। 1945 में वेवेल के साथ एक मीटिंग होना था वैसे, कांग्रेस तो तैयारी था लेकिन जिन्ना जिद कर देता है, और जब जिन्ना जिद कर देता है तो फिर वो मीटिंग मतलब वेवेल का जो समझौता समझौता होने वाला था शिमला में वो कैंसिल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर होता है वेवेल आपका 1947 में या उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से चला जाता है, उसके जगह माउंटबेटन आपका गवर्नर जनरल बन के आता है, ठीक है। गवर्नर जनरल बोले छोड़िए, वायसराय बन के आता है, ठीक है। तो वायसराय बन के आता है, वो आता है, फिर आपका जो इंडिया को दो भाग में तोड़ने का एक प्लान बनता है और उसके तहत आपका चौदह अगस्त को पाकिस्तान अलग हो जाता है, पंद्रह मतलब मतलब आज़ाद होता है, और पंद्रह अगस्त को आपका भारत अलग होता है, ठीक है। इसके बाद आज़ाद हो गया, फिर उसके बाद तो अपना संविधान बनेगा, फिर अपना अपना सरकार चलेगा, ठीक है। तो बेसिकली आपका इतना ही था आपका झारखंड के इतिहास में। और चलिए नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चंस को देखते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन का क्वेश्चन क्या क्या आया था वैसे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.